KL Rahul Indian team के विकेट कीपर बल्लेबाज 2023 ओडीआई वर्ल्ड कप में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करके दिखाया था। इंजर्ड हुए थे उससे पहले, लेकिन जिस तरीके से वर्ल्ड कप और एशिया कप में वापसी की वो बहुत ही शानदार रहा था। लेकिन एक बार फिर से इंजर्ड हो गए KL rahul और इंडिया वर्सेस इंग्लैंड के बीच में जो टेस्ट मैचेस हुआ उसमें मात्र एक मुकाबला खेला, चार मैचेस के लिए वो अवेलेबल थे नहीं। इंग्लैंड गए, तमाम चीज़ें हुई, एनसीए में है और अब इंडियन प्रीमियर लीग खेलते हुए नजर आएंगे। लेकिन बहुत सारे लोगों के मन में सवाल है कि क्या स्कीम ऑफ थिंग्स में है KL rahul, क्या कंटेंडर हैं टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप को लेकर के, क्योंकि ऋषभ पंत की भी वापसी हो रही है और साथ ही साथ ध्रुव जुरेल भी आपके पास में एक बड़े बहुत अच्छे विकेट कीपर हैं, ईशान किशन भी हैं जो कि अगर मुंबई इंडियंस के लिए नाम कर दें और रन करके दे दें तो फिर उनको आप इग्नोर नहीं कर सकते हैं। तो ऑब्वियस सी बात है कि भाई कंपटीशन काफ़ी टफ है। लेकिन आप तमाम दोस्तों को बता दें जितने भी KL rahul के फैंस हैं और इंडियन क्रिकेट के फैंस हैं, बिल्कुल स्कीम ऑफ थिंग्स में है KL rahul. दो चीज़ें मैं क्लियर करना चाहूँगा जहां तक मुझे लग रहा है। पहली बात यह है कि KL rahul बिल्कुल स्कीम ऑफ थिंग्स में है और उसके पीछे कैप्टन रोहित शर्मा और साथ में राहुल द्रविड़ दोनों का हाथ है। दोनों चाहते हैं कि KL rahul अगर अच्छा परफॉर्मेंस करें तो ये KL rahul को अपनी टीम में लेना चाहते हैं वर्ल्ड कप की टीम में। दूसरी बात यह है कि KL rahul अपनी फ्रेंचाइजी के लिए टॉप थ्री में बैटिंग करेंगे, मिडिल ऑर्डर में खेलने की संभावना ना के बराबर है, यानी कि या तो ओपन करेंगे या तीन नंबर पर खेलेंगे, जो कि मैंने आपको पहले भी कहा। उसके पीछे रीजन ये है कि सत्रह करोड़ रुपए लखनऊ सुपर जायंट्स की टीम ने उनको पे किया हुआ है, इसलिए नहीं कि वो आकर के पांच या छह नंबर पर बल्लेबाजी करें और आखिरी के पांच और सात ओवर में बैटिंग करने का मौका मिले। KL rahul को इसलिए उन्होंने सत्रह करोड़ रुपए पे किया क्योंकि कप्तानी भी करेंगे और साथ में टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज हैं, छह छह सौ रन उन्होंने ओपन करते हुए बनाया है। तो फ्रेंचाइजी को इन सब चीज़ों से कोई मतलब नहीं है कि आप वर्ल्ड कप के लिए मिडिल ऑर्डर में प्रिपरेशन कर रहे हो। वो फ्रेंचाइजी कहेगी कि फिर आप वर्ल्ड कप में अपने मिडिल ऑर्डर में खेलना, लेकिन यहां पर हमारे लिए आप ऊपर रन करते हो, आप ऊपर ही बल्लेबाजी करो। तो KL rahul मेरे ख्याल से ऊपर ही बैटिंग करते हुए नजर आएंगे। दूसरी बात यह है कि बिल्कुल कंटेंडर हैं KL rahul, ध्रुव जुरेल, KL rahul, ईशान किशन, ऋषभ पंत। हालांकि ऋषभ पंत को मैं बहुत ज़्यादा अभी हाइप नहीं देना चाहूंगा because वो प्रोफेशनली अगर आईपीएल की बात करें तो पहली दफ़ा आएंगे दो साल के बाद में क्रिकेट खेलने के लिए। तो let's see, अभी तो ग्रीन सिग्नल मिला है, कितना वो कितने फिट हैं, किस तरीके से विकेट कीपिंग करेंगे ये तो बाद में पता चलेगा। लेकिन ऑफकोर्स ध्रुव जुरेल, KL rahul और आपके ईशान किशन, संजू सैमसन ये बिल्कुल कंटेंडर है। लेकिन इसमें सबसे पहले KL rahul का नाम है। अब ये सही है गलत है ये तो बात की बात है, लेकिन मैनेजमेंट चाहती है कि KL rahul रन करें और उनको प्रायोरिटी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में दी जाएगी। लगातार बने रहिए sports talk के साथ में, हर एक छोटी बड़ी इंफॉर्मेशन आपको इस चैनल पर लगातार देखने को मिलेगा।